हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं दाल फ्राई और जीरा राइस, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होते हैं। इस दाल चावल की तो क्या बात है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाइए, लाइक और शेयर करना तो बनता ही है। अगर आपको कोई रेसिपी पसंद हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। दाल फ्राई बनाने के लिए हमने तुअर की दाल और मूंग की दाल लिया है। मूंग की दाल दो हिस्से और तुअर की दाल एक हिस्सा। आप अपनी क्वांटिटी से ले सकते हैं। कोई भी घर की कटोरी आप सेट कीजिए। उसे आप दाल को कम से कम आधा घंटा पहले भिगा कर रख देना चाहिए, जिससे खाने में टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाती है और दाल गलने में तकलीफ़ नहीं होती। उस दाल को अभी हम धोकर अच्छी तरह से एक प्रेशर कुकर में दो गिलास पानी डालकर उस दाल को हमें डालना है और नमक और हल्दी स्वाद अनुसार डालने हैं। इस दाल से हमें पहले जाग निकालने की है, फिर ही हमें इसे कुकर को ढक्कन लगाने का है। तब तक हम एक कढ़ाई में एक चम्मच घी डालकर इसमें घी ऑयल जो है थोड़ा गर्म हो जाए, उसमें एक चम्मच जीरा, कड़ी पत्ता और एक बारीक प्याज कटा हुआ डालकर इसे भुनेंगे। प्याज को हमें गोल्डन फ्राई थोड़ा करने का है। तब तक हमारी दाल उबल चुकी है, उसमें हमने जाग निकाल दी। जाग निकालने से हमें घुटनों का दर्द नहीं होता और दाल की टेस्ट जो होती है वो बढ़िया होती है।
अगर दाल आप पहले नहीं भिगा रहे हैं तो उसमें आधा चम्मच घी का डाल सकते हैं या ऑयल डाल सकते हैं। तब तक हमने जो गोल्डन ब्राउन ऑनियन किया है उसमें आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर उसे थोड़ा फ्राई करेंगे और अपने क्वांटिटी के हिसाब से दो टमाटर की प्यूरी बनाकर वह उस ऑनियन में हम डालेंगे। इसे भी हमें भुनने का है, जैसे उन टमाटर का कच्चापन चला जाए। तब तक हमने चावल के लिए अपने क्वांटिटी के हिसाब से एक कटोरी चावल, तो उसमें हमने बासमती चावल लिए हैं हमने। और तब तक एक बर्तन में आधा चम्मच ऑयल डालकर, अगर हमें जीरा राइस बनाने का है तो इसमें ऑयल को हम पहले गरम करेंगे। उसमें हम आठ दस काली मिर्च, दो चार लौंग, तेज़पत्ता और जीरा, ये खड़े मसाले थोड़े डालकर उसी कटोरी के नाप से हम एक कटोरी चावल है तो तीन कटोरी पानी डालकर उसको हमें उबालने का है। इसमें चावल में आप चाहें तो पीस और गाजर भी डाल सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार। पीस और गाजर डालने से इन चावल का टेस्ट और बढ़ जाता है, खाने में बहुत ही टेस्टी हो जाते हैं। तब तक हमने चावल जो भिगो के रखे थे धो के साफ़ करके उनका पानी निकालने कर, जब चावल का पानी उबल जाए तब उसमें वो चावल हमें डालने हैं और हाई फ्लेम गैस पर ही पकाने हैं। अगर आप इस तरह से चावल बनाएंगे तो इसकी टेस्ट तो लाजवाब ही होगी। तब तक हमारा ये मसाला भी भुन चुका है dal fry बनाने का। उसमें हम नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्ची पाउडर और ज़रा सी हींग हो आपके पास अवेलेबल तो आप वह भी आधी चुटकी हींग की भी डाल सकते हैं।
हमें टमाटर को अच्छी तरह से भूनना है। और जो हमने ये मिर्ची, लाल मिर्ची, अगर आपके पास काश्मीरी लाल मिर्च हो तो वो भी डाल सकते हैं, और किचन किंग मसाला हो तो आप वो भी डालें। इससे मसाले को अच्छी तरह से हमें भूनना है। तब तक हमारी दाल भी उबल चुकी है। इसे इतनी सीटी नहीं लगाने की है, प्रेशर कुकर को उबालने का है और उसी बाफ में ये दाल पक जाती है। आजकल दाल फ्राई खाने का तो बहुत ही सब लोगों को पसंद आती है, बच्चा हो या बूढ़ा हो, दाल चावल मिल जाए तो और इससे ज़्यादा खुशनसीबी और कोई नहीं होती है। लोग कैसे भी हों, बीमार हों या क्या, तभी भी, या ठीक हो, तंदुरुस्त हो, ये हल्का फुल्का खाना खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तब तक हमने जो दाल बनाई थी वह उसी मसाले में डाल लेने की है। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची जो पूरी आती है उसका भी तड़का दे सकते हैं। और इसे दाल को पकने के लिए हम धीमी आंच पर पाँच मिनट के ढक के लिए ढक्कन दे के रखेंगे, जिससे दाल की टेस्ट और बढ़ जाएगी और मसाले इसमें अच्छी तरह से मिल जाएंगे। यह दाल बनाना बहुत ही आसान है और खाने में जितनी टेस्टी उतनी दिखने में भी यह सुंदर, हर किसी को पसंद आने वाली और बनाना बहुत ही आसान। आप इस तरीके से बनाएंगे तो उंगलियां चाट कर हर कोई दाल चावल खाएंगे। जितने चावल भी खाने में टेस्टी होते हैं ये। आप चाहें तो पीस और गाजर स्किप कर सकते हैं चावल में। अब हमारे चावल भी बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे पाँच मिनट तक हमने ढक्कन देके लो गैस पर पकने के लिए रखेंगे। अब हमारे चावल भी बन चुके हैं।
कितना एक एक दाना चावल का अलग अलग लग रहा है। ये दाल चावल खा के आप तो क्या, आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे। घर के बच्चे हो या मेहमान हो, कोई भी हो, दाल चावल सबके फेवरेट होते हैं। आप भी ऐसे घर में बनाइए और restaurant style dal chawal खाने का मज़ा लीजिए।
होशियार।
ऐसे दाल चावल आप घर में बना के खाएंगे तो रेस्टोरेंट में जाना भूल जाएंगे। बच्चे भी, इसमें आप बटर भी बच्चों को डाल के दे सकते हैं, जिससे ये हेल्दी खाने में और भी हेल्दी होता है। इसे आप अचार, पापड़, आम के मुरब्बे, रायता किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। आप भी ऐसे घर में बनाइए और अपने घर में ऐसे दाल चावल बनाकर रेस्टोरेंट स्टाइल के जैसे दाल चावल का मज़ा लीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसे लगे। Thank you.
Friends, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए, जैसे मेरे सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको वीडियो पसंद हो तो लाइक का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए और साथ में मेरे वीडियो को शेयर भी शेयर भी करें और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं।